हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल। कैसे हो फ्रेंड्स? अब तक हमारी मनोहर पांडे बुक सीरीज के इंडियन Geography के चैप्टर नंबर फोर्थ भारत की अपवाह प्रणाली Drainage System of India के क्वेश्चन नंबर 155 तक हमने सॉल्व कर लिए। इस वीडियो में हम रिमेनिंग 21 क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 156 से क्वेश्चन नंबर 176 तक सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत के निम्न जलप्रपातों में से कौन गोवा में स्थित है? कौन सा वाटरफॉल गोवा में है? धुआंधार प्रपात, दूध सागर प्रपात, नोखालिकई प्रपात या फिर लैंड सिंह प्रपात। तो देखें, धुआंधार प्रपात जो है ये एमपी में है, दूध सागर प्रपात ये गोवा में है, नोखाली नोखालिकई और लैंड सिंह जलप्रपात मेघालय में है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी दूध सागर। और कौन सी नदी है? नदी है फेमस गोवा की मांडोवी नदी है। बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज इस वाटरफॉल के आसपास शूट हो रही है, जिसमें से सबसे फेमस चेन्नई एक्सप्रेस मूवी है, शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण। निम्न में से किस जलप्रपात को भारत का नियाग्रा प्रपात कहा जाता है? नियाग्रा वाटरफॉल ऑफ इंडिया कौन सा वाटरफॉल कहलाता है? तीरथगढ़, अमृतधारा, मांडवी या फिर चित्रकूट। सही आंसर है option D Chitrakoot. Chitrakoot waterfall Chhattisgarh state में है और यह छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी के किनारे पर है या इंद्रावती नदी पर है ये वाटरफॉल। इसे इंडिया का नियाग्रा प्रपात कहा जाता है। और एक्चुअल में जो नियाग्रा फॉल है ये कहां पे है? ये यूएसए और कनाडा की सीमा पर है। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है? एक तरफ लेक है, एक तरफ स्टेट है, सही जोड़ी कौन सी है? लोकटक झील के आगे मणिपुर है, उदय सागर आंध्र प्रदेश, डीडवाना हरियाणा और कोलेरू उड़ीसा। तो देखिए उदय सागर झील जो है ये राजस्थान में है, उदयपुर में। डीडवाना भी राजस्थान में है, नागौर में। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में। तो ये तीनों गलत हो गए। लोकटक झील मणिपुर में बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन फर्स्ट। निम्नलिखित में से कौन से जलप्रपात नदी युग्म सुवर्ण रेखा सुमेलित नहीं है? कौन से वाटरफॉल जो है वो सही से मैच नहीं है, युग्म सुमेलित नहीं है, स्वर्ण रेखा यहाँ पे गलत प्रिंट हो गया है। तो यहाँ पे वाटरफॉल है और वहां पे नदियां हैं। हुंडरू प्रपात स्वर्ण रेखा पे बिल्कुल सही है। जोन्हा प्रपात रादू नदी पे बिल्कुल सही है। दसोंग प्रपात कांची पे बिल्कुल सही है। लोध प्रपात बराकर नदी पे गलत है। जो लोध प्रपात है ये बुरहा नदी पर है, बुरहा रिवर। और ये चारों के चारों वाटरफॉल्स झारखंड में है, चारों झारखंड में। और झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? लोध जलप्रपात। ये तो गलत ही पूछा था, ऑप्शन फोर।
निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? वापिस हमें बताना है रॉन्ग मैच कौन सा है। बूढ़ा गाग वाटरफॉल महानदी, दूध सागर वाटरफॉल मांडवी, गोकक वाटरफॉल घाटप्रभा और धुआंधार वाटरफॉल नर्मदा। तो देखें, दूध सागर बिल्कुल सही है, मांडवी गोवा में, गोकक बिल्कुल सही है, घाटप्रभा, धुआंधार बिल्कुल सही है, एमपी का नर्मदा। जो बूढ़ा गाग जलप्रपात है ये महानदी पर नहीं है, ये बुरहा नदी है और ये झारखंड में। जो पिछला क्वेश्चन था उसमें जो ये लोध प्रपात है इसी को क्या कहा जाता है? बूढ़ा गाग प्रपात या बूढ़ा गाग वाटरफॉल भी कहा जाता है। तो बुरहा नदी पे है और लोकेशन क्या है? इसका लोकेशन है झारखंड। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। लोनार मध्य प्रदेश, यहां पे लेक्स हैं और वहां पे स्टेट्स हैं, राज्य है। लोनार एमपी, नक्की गुजरात, कोलेरू आंध्र प्रदेश और पुलिकट केरल। तो देखें लोनार झील क्रेटर झील है जो कि महाराष्ट्र में है, तो ये तो गलत हो गया। नक्की झील राजस्थान के माउंट आबू की बहुत ही फेमस झील है, तो ये राजस्थान में, ये भी गलत हो गया। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश की फेमस झील है और पुलिकट झील भी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की फेमस झील है। तो कौन सा सही है? ऑप्शन सी कोलेरू। सूची एक और सूची दो को सम्मिलित कीजिए। चलिए, तो इधर नदी बेसिन दे रखा है और यहाँ पे शहर दे रखा है। कौन सा शहर कौन सी नदी बेसिन में है, यानी कि कौन से शहर से कौन सी नदी गुजरती। भागीरथी, अलकनंदा, नयार और गंगा। और यहाँ पे है लैंसडाउन, नरेंद्र नगर, उत्तरकाशी और पौड़ी। तो देखें भागीरथी नदी, इसका उद्गम या ये नदी उत्तरकाशी से है, तो ए के आगे आएगा थ्री। अलकनंदा, अलकनंदा पौड़ी से है, तो बी के आगे आएगा फोर। नयार, जो नयार है ये लैंसडाउन उत्तराखंड का बहुत ही फेमस हिल स्टेशन है। लैंसडाउन छोटा सा कैंटोनमेंट एरिया है, तो सी के आगे आएगा वन। और गंगा नरेंद्र नगर, नरेंद्र नगर भी उत्तराखंड में है, तो डी के आगे आ जाएगा two. Three four one two, three four one two का ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन बी है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करिए। देखें सबसे पहले यहाँ पे झीलों के नाम है, लेक्स के, और यहाँ पे उनके प्रकार हैं, टाइप्स ऑफ लेक्स। अष्टमुदी कयाल, हिमायत सागर, डल झील और सोमगो झील। प्रकार है अवशिष्ट, लेगून। ये डल झील यहाँ पे गलत आ गया है, इसकी जगह आएगा हिम नदी है, कि थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, हिम नदी आएगा। और चौथा है कृत्रिम। तो देखते हैं सबसे पहले अष्टमुदी। अष्टमुदी लेगून झील है, केरला में स्थित है। और लेगून झील क्या है वो जानने के लिए पिछला वीडियो जरूर देखें, उसमें एक्सप्लेन कर रखा है। हिमायत सागर तेलंगाना की कृत्रिम मीठे पानी की झील है, कृत्रिम यानी कि मैन मेड, मानव निर्मित या आर्टिफिशियल। तो बी के आगे आ जाएगा फोर। ये कहां पे? तेलंगाना में है। डल झील, डल झील कहां पर है? डल झील श्रीनगर में है और ये अवशिष्ट मीठे पानी की झील है, तो सी के आगे आ जाएगा वन। और सोमगो झील सिक्किम की बहुत ही प्रसिद्ध हिम नदीय झील है, यानी कि बर्फ से ढकी हुई रहती है, डी के आगे आ जाएगा थ्री। तो two four one three option A इसका करेक्ट आंसर।
वापिस मैच करना है, यहाँ पे झील है और यहाँ पे प्रकार है, लेक्स और टाइप्स हैं। झील है भीमताल, अष्टमुदी, गोहना और लोनार, और इनके प्रकार हैं लैगून, भूस्खलन, विवर्तनिकी और क्रेटर। तो देखें सबसे पहले जो इजी है उन ऑप्शंस को पकड़ के सॉल्व करने के ट्राई करते हैं। तो अष्टमुदी झील पिछले क्वेश्चन में भी था, लैगून लेक है, केरला में स्थित है, तो बी के आगे आ जाएगा वन। लोनार झील क्रेटर झील है, क्रेटर का मतलब गड्ढा होता है, तो ये महाराष्ट्र की फेमस क्रेटर झील है, डी के आगे आ जाएगा वन। फिर देखें भीमताल, भीमताल नैनीताल में है और ये विवर्तनिकी यानी कि टेक्टोनिक लेक है, ए के आगे आ जाएगा थ्री। और फिर है गोहना, गोहना जो है ये भूस्खलन यानी कि लैंडस्लाइड से बनी हुई झील है, तो सी के आगे आ जाएगा two. Three one two four, option number A correct answer है। वापिस मैच है, यहाँ पे झीलों के प्रकार है और सामने झीलों के नाम है। विवर्तनिकी गर्त या क्रेटर, हिम नदी और नदी है, सामने लोनार, गंगाबल, पूर्व स्थली झील और भीमताल झील। तो चलिए सबसे पहले लोनार झील हमको पता है किसका प्रकार है, क्रेटर या गर्त जैसी झील है, गड्ढे के थ्रू बनी है, तो बी के आगे आ जाएगा वन। और देखें नदीय झील, नदीय झील जो है ये इसका एग्जाम्पल है भीमताल, भीमताल झील, तो डी के आगे आ जाएगा फोर। फिर हम देखेंगे हिम नदीय झील, हिम नदीय झील इनमें से कौन सी है, तो वो है गंगाबल झील, तो सी के आगे आ जाएगा टू। और विवर्तनिकी झील है पूर्व स्थली झील, तो ए के आगे आ जाएगा three. Three one two four, three one two four कौन सा है, ऑप्शन सी है, तो 165 का हो जाएगा सी। यहाँ पे वाटरफॉल्स दे रखे हैं और सामने नदी दे रखी है, कौन सा वाटरफॉल, कौन सा जलप्रपात किस नदी पे है, तो चित्रकूट जलप्रपात ये जो है ये इंद्रावती नदी पे है छत्तीसगढ़ में, तो ए के आगे आ जाएगा फोर। हुंडरू जलप्रपात बहुत ही फेमस झारखंड का वाटरफॉल है जो स्वर्ण रेखा नदी पे है, तो बी के आगे आ जाएगा थ्री। गोकक वाटरफॉल या गोकक जलप्रपात ये कहां पे है, तो ये घाट प्रभा नदी पे है, सी के आगे आ जाएगा टू। और कपिल धारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर है, तो डी के आगे आ जाएगा वन। फोर थ्री टू वन कौन सा ऑप्शन है, फोर थ्री टू वन है ऑप्शन बी। वापिस यहाँ पे वाटरफॉल और रिवर्स दे रखे हैं, मैच करना है। दूध सागर जलप्रपात बहुत ही फेमस गोवा का वाटरफॉल है, कौन सी नदी पे, मांडवी नदी पे, तो ए के आगे आ जाएगा फोर। गोकक जलप्रपात हमने पीछे ही देखा था, किस पे है, घाट प्रभा नदी पे है, तो सी के आगे आ जाएगा वन। जॉग फॉल्स, जॉग प्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कर्नाटका में, ऑप्शन थ्री शरावती नदी पे। और डुडुमा फॉल्स, डुडुमा जलप्रपात मचकुंड पे है, तो इसके आगे आ जाएगा two. Four two one three option कौन सा है, ऑप्शन ए है।
यहां पे वापस लेक्स हैं और यहां पे राज्य है, उनका लोकेशन है। पुलिकट झील, पुलिकट लेक कहां पे है? दिए गए ऑप्शंस में से तमिलनाडु में है, एक के आगे थ्री। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील जो कि उड़ीसा में है, तो फर्स्ट। वूलर झील भारत की बहुत ही फेमस और सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जो कि कश्मीर में है। और सांबर झील राजस्थान में है। ये सांबर झील जो है नमकीन झील है और भारत में सबसे ज्यादा नमक इसी झील से प्राप्त होता है। तो three one four two option A आ जाएगा। अंतरराज्यीय नदी जल विवादों का समाधान किसके द्वारा किया जाता है? Inter state river water dispute, अंतरराज्यीय नदी जल विवाद, उनका समाधान कौन करता है? राज्य सरकार द्वारा, उच्च न्यायालय द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा या फिर जिला न्यायालय द्वारा। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, केंद्र सरकार द्वारा। हमारे अनुच्छेद आर्टिकल 262 में संसद को यह पावर दी गई है कि वो अंतरराज्यीय जल विवाद को क्या करे, हल करे, और उसके लिए उन्होंने अधिनियम बना रखा है inter state water dispute act 1956। तो ऑप्शन सी केंद्र सरकार। कावेरी जल विवाद किन राज्यों से संबंधित है? कावेरी वाटर डिस्प्यूट कौन से राज्यों से संबंधित है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर सभी? तो इन तीनों राज्यों से संबंधित है ऑप्शन डी। कावेरी इन तीनों राज्यों में बहती है तो तीनों में विवाद है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गोदावरी जल विवाद से संबंधित नहीं है? किस स्टेट का गोदावरी से कोई लेना देना नहीं है? राजस्थान, महाराष्ट्र, उड़ीसा और कर्नाटक। तो ऑप्शन ए होगा राजस्थान। गोदावरी नदी राजस्थान में नहीं बहती है तो महाराष्ट्र, उड़ीसा और कर्नाटक जो है वो इसमें शामिल है। भारत में नदी जोड़ो परियोजना का प्रारंभ कब हुआ था? रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ है? 2000, 2002, 2004 या फिर 2006? सही आंसर ऑप्शन बी है 2002। नदी जोड़ो परियोजना भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री, हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर स्वर्गीय भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का सपना था और उन्हीं की जब प्रधानमंत्री थे वो जब देश के, उसी समय 2002 में इस परियोजना को शुरू किया गया था। नदियों को जोड़ने का विचार सर्वप्रथम किसने दिया है? वर्ल्ड लेवल पे पूछा है, सबसे पहले रिवर्स को जोड़ने का आइडिया किसने दिया है? Kalu Prasad Bishnoi, sir Arthur Cotton, Arthur Clarke या फिर सर रोजवुड। तो सही answer option B sir Arthur Cotton. और ये कौन थे? तो ये यूके के फेमस इरिगेशन इंजीनियर थे, यानी कि सिंचाई अभियंता थे, इरिगेशन के इंजीनियर थे। इन्होंने अपने कार्यकाल में जब ये इंजीनियर थे और जनरल भी थे रिटायर्ड, तो इन्होंने काफी सारी नहरों का निर्माण करवाया था और इन्होंने सबसे पहला आइडिया दिया नदियों को जोड़ने का।
नदी जोड़ो परियोजना के अंतर्गत आंध्र प्रदेश में गोदावरी तथा कृष्णा नदियों को कब जोड़ा गया? गोदावरी और कृष्णा नदी कब जुड़ी है? तो ऑप्शन डी आ जाएगा 16 सितंबर 2015। चलिए नेक्स्ट, कर्मनाशा नदी जल विवाद संबंधित है। कर्मनाशा नदी का डिस्प्यूट किस किस से बीच है? यूपी, बिहार, महाराष्ट्र या फिर गुजरात? यूपी, बिहार, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। तो देखें कर्मनाशा नदी जो है वो यूपी और बिहार के बीच का विवाद है, तो ऑप्शन ए एक और दो। और चलते हैं इस वीडियो और इस चैप्टर के लास्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन से राज्य नर्मदा जल विवाद से संबंधित हैं? नर्मदा नदी के जल को लेकर जो डिस्प्यूट है उसमें कौन कौन से स्टेट हैं? गुजरात बिल्कुल है, यूपी, यूपी का कोई लेना देना नहीं है नर्मदा नदी से, महाराष्ट्र भी है, राजस्थान भी है। तो एक, तीन और चार ऑप्शन डी देखें वन, थ्री और फोर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये थे मनोहर पांडे बुक सीरीज के इंडियन ज्योग्राफी के चैप्टर नंबर फोर्थ भारत की अपवाह प्रणाली के सभी क्वेश्चन तथा उनके डिटेल्ड सॉल्यूशंस। धन्यवाद, थैंक यू आप सभी का हमारे साथ जुड़े बने रहने के लिए।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.